हेलो गाईज मेरे नाम है साजी सेफ्य और मेरे चैनल माई टू सबोर्ड में आपका मैं तही दिल से वालकम वड़ता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको Realme 2 के अंदर एक ऐसी ट्रिक्स बताएंगे जिसके जरीए आप अपने फॉन के अंदर जितने भी empty folder से आप उनको एक क्लिक में डिलेट कर सकते हैं और आपको उन folders को कहीं भी सर्च करने की ज़रूत नहीं है तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा प्लेय स्टोर में आना होगा और प्लेय स्टोर में आने के बाद यहां आपको empty folder cleaner के नाम से एक application को सर्च करना है और उसे अपने फॉन के अंदर इंस्टॉल करना है तो मैं इसे अपने फॉन के अंदर अल्ड़ी पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूं चलिए मैं आपको इसको यूज करने से पहले हैं इस application को यूज करने से पहले है कुछ जो है जो empty folder है उनके sample आपको दिखा देता हूं तो इसके लिए आपको मैं चलिए file manager के अंदर लेकर चलता हूं तो जैसा कि दोस्तों आप यहां गौर से देखें मैं यहां file manager के अंदर चुका हूं और आने के बाद यहां आप गौर से देखें तो internal memory है यहां phone की यहां मैंने एक folder create किया है test के नाम से अब यहां आप गौर से देखें तो इस test folder के अंदर यहां हमारा कुछ भी नहीं है यह एक खाली folder है अब हम इस application के जरीए इस folder को यहां से delete करके आपको दिख अब यहां आप गौर से देखें तो यहां आपको फर्स्ट में यानि कि जो सब सब एहला option है delete empty folder का अभी आपको करना क्या है इस पर click करना है जैसी दोस्तों आप इस पर click करते हैं तो आपके phone के अंदर जितने भी empty folder थे वो सारे के सारे यहां से delete हो चुके हैं और यहां और जो zero दिखा रहा है और वहां आपको टेस्ट नाम का एक folder है वो से भी इसने यहां से delete कर दिया चलिए दोस्तों आपको मैं एक बार file manager में फिर से लेके चलता हूं और हम चेक करके देखते हैं कि हमारा जो empty folder हमने बनाया था test के नाम से क्या वो कटा या नहीं तो इसके ल रहा है तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि हमारा जो folder हमने create के था test के नाम से empty folder वो यहां से successfully delete हो चुका है अब जाहिर सी बास है दोस्तों जब हमने हमारा जो folder वो था वो यहां से cut गया है तो हमारे phone के यानि की internal memory में जितने भी empty folder थे वो सारे के सारे वो भी delete हो गए और यह दोस्तों application अच्छे से work करती है और काफी ज़्यादा useful है मैंने इसको personally काफी time से इसको मैं use कर रहा हूँ इससे होता यह है कि हमारे phone के अंदर जितने भी empty folder वन जाते हैं जो temporary folder वन जाते हैं वो हमारे file manager में आने के बाद हमें काफी ज़्यादा परिशन करते हैं जिससे हमार तो वही फ़र से आपको repeat कर मैं आपको एक बता जिता हूँ कि आपको बस simple एक click करना है delete empty folder और आपके सारे folder delete हो जाएंगे तो दोस्तों यह एक काफी कमाल की application है आप इसके जरीए जो है अपनी memory को भी बढ़ा सकते हैं तो चलिए दोस्तों फिलाल इस video को खतम करते हैं और अगली वीडियो में इसके बाद जो अगली वीडियो में नेक्स बनाओं बता यानि कि नेक्स वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलेगी वो उस वीडियो में मैं आपको बतांगो कि किस तरह से आप अपने फॉन की जो internal memory आप उसको अच्छे से खाली कर सकते हैं तो चलिए फ कि अगली को आप हैं अगली किस तरह से थांगो कि कि आप बता हैं कि अवर प्रीज़ आपको मेरे जोन सब कर दोंगार कि किस जो आपको एना रहर सकते हैं जो आपको उना इसका हैं